Welcome guys, आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं हॉलीवुड की एक romantic drama movie a teacher. अगर आपको एक्सप्लेनेशन अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मूवी शुरू होती है और हम देखते हैं कि एक लेडी रनिंग कर रही होती है और यही होती है हमारी कहानी की मुख्य किरदार डायना। वो एक टीचर होती है और टेक्सास के एक स्कूल में पढ़ाती है। कुछ देर बाद वो अपनी क्लास में पढ़ा रही होती है और वहीं हम एक लड़के को देखते हैं जिसका नाम एरिक होता है और ये होता है हमारी मूवी का दूसरा किरदार। रात को हम देखते हैं कि डायना अपनी फ्रेंड के साथ पब में होती है और उसे किसी का मैसेज आता है। वो फ़ोन देखती है और वो मैसेज एरिक का होता है। उसकी फ्रेंड पूछती है कि किसका मैसेज है, तो डायना हंसने लगती है और उसे इग्नोर कर देती है। फिर थोड़ी देर बाद डायना अपनी गाड़ी में अकेली होती है और एरिक उससे मिलने उसकी गाड़ी में आता है और फिर वो दोनों गाड़ी में रोमांस करने लगते हैं। उसके बाद डायना एरिक को बताती है कि जब मैं हाई स्कूल में थी तो मैं अपनी माँ से झूठ बोलकर इसी तरह अपने बॉयफ्रेंड से मिलने जाती थी। वो थोड़ी देर बाद बातें करते हैं और फिर वहाँ से चले जाते हैं। डायना घर जाती है और देखती है कि रोमांस करते टाइम उसकी स्कर्ट ख़राब हो गई होती है। फिर अगले दिन वो क्लास में होती है और सबको thanks giving के लिए विश कर रही होती है। सब लोग चले जाते हैं और एरिक रुक जाता है। वो डायना के पास आकर उससे बात करने लगता है और उसे किस करता है। एरिक कहता है कि मुझे कॉल करना और वहाँ से चला जाता है। फिर डायना अपने कलीग्स के साथ होती है और वो कहते हैं कि स्कूल के बाद हम ड्रिंक्स के लिए जा सकते हैं, लेकिन डायना कहती है कि मुझे कुछ काम है और मैं नहीं आ पाऊँगी। फिर रात को हम देखते हैं कि रोमांस करने के बाद डायना एरिक के साथ उसके घर पे लेटी होती है। वो एरिक से कहती है कि मुझे तुम्हारे साथ रहना बहुत अच्छा लगता है और मैं तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाना चाहती। वो कहती है कि मैं इतनी खुश बहुत टाइम बाद हुई हूँ। अगले दिन डायना अपनी फ्रेंड सोफिया के साथ घर पे होती है और उसकी फ्रेंड सोफिया उससे बात कर रही होती है। इतने में एरिक का मैसेज आता है और वो डायना को अपनी फ़ोटोज़ भेजने को कहता है। डायना बाथरूम में जाती है और अपना टॉप उतारकर एरिक के लिए फ़ोटोज़ क्लिक करती है और उसे भेज देती है। उसके बाद डायना और सोफिया एक पार्टी में जाते हैं, लेकिन डायना को वहाँ पे कुछ अच्छा नहीं लगता और वो अपनी फ्रेंड की गाड़ी लेकर वापस चली जाती है। अगले दिन डायना सोफिया के साथ उसके घर जाती है और वहाँ वो लोग टीवी पर स्पोर्ट्स देख रहे होते हैं। डायना और सोफिया बोर हो रहे होते हैं और वो दूसरे कमरे में चले जाते हैं। सोफिया कहती है कि तुम आजकल बहुत ज़्यादा फ़ोन यूज़ करती हो, तो डायना कहती है कि कुछ नहीं, बस फेसबुक चला रही थी। अगले दिन डायना स्कूल में होती है और उसकी कलीग उसे बताती है कि क्या तुम्हें पता है स्कूल की एक लड़की की टॉपलेस फ़ोटो आजकल बहुत वायरल हो रही है, पता नहीं लोग इतने स्टूपिड कैसे हो सकते हैं। डायना घबरा जाती है और वो एरिक के पास जाकर उसे कहती है कि मैंने जो तुम्हें फ़ोटो भेजी थी उसे अभी डिलीट कर दो, और एरिक फ़ोटोज़ को डिलीट कर देता है। शाम को एरिक और डायना एक साथ होते हैं और वो स्कूल के एक डांस फंक्शन के बारे में बात कर रहे होते हैं। एरिक कहता है कि एक लड़की ने मुझे डांस के लिए पूछा, तो डायना कहती है कि क्या मुझे अब तुम्हें किसी और के साथ डांस करते हुए देखना होगा। दोनों हंसने लगते हैं और एक दूसरे को किस करने लगते हैं। अगले दिन डायना घर पे होती है और एरिक उसको फ़ोन करके कहता है कि आज रात को मिलते हैं। वो कहता है कि मेरा भाई कुछ दिनों के लिए बाहर गया है, हम वहीं मिलेंगे। रात को वो दोनों एरिक के भाई के घर पे मिलते हैं और एरिक डायना से कहता है कि अपने कपड़े उतारो। वो कपड़े उतारने लगती है और एरिक उसे देख रहा होता है। डायना अपने कपड़े उतारती है और एरिक की गोद में जाकर बैठ जाती है। वो दोनों एक दूसरे को किस करने लगते हैं और इंटीमेट हो जाते हैं। अगले दिन वो दोनों एक वीक के लिए ट्रांच पे घूमने जाते हैं, जहां एरिक के डैड की प्रॉपर्टी होती है। वो वहां पहुंचते हैं और एक दूसरे के साथ वक्त बिताते हैं। अगली सुबह डायना वॉक करके वापस आती है और वो एरिक के साथ रोमांटिक होने लगती है। वो दोनों एक दूसरे को किस करने लगते हैं और इतने में हम देखते हैं कि एक गाड़ी वहां आ जाती है। एक आदमी बाहर से आवाज़ देता है और वो दोनों जल्दी से अपने कपड़े पहन लेते हैं और डायना अंदर वाले कमरे में छुप जाती है। एरिक बाहर जाता है और देखता है कि वो प्रॉपर्टी का केयर टेकर जेम्स होता है। जेम्स उससे कहता है कि मुझे नहीं पता था कि तुम यहाँ आने वाले हो, तुम्हारे डैड को पता है ना कि तुम यहाँ हो। एरिक कहता है कि डैड को सब पता है। फिर जेम्स वहाँ से चला जाता है। एरिक अंदर जाता है और डायना को बताता है कि केयर टेकर था। वो घबरा जाती है और एरिक से कहती है कि अगर उसने तुम्हारे डैड को बता दिया तो एरिक कहता है कि ऐसा कुछ नहीं होगा, वो बस अपने काम से काम रखता है। डायना कहती है कि अगर हमारे बारे में किसी को भी पता चला तो मेरी नौकरी चली जाएगी। लेकिन एरिक कहता है कि तुम बिल्कुल भी फिक्र मत करो, किसी को कुछ पता नहीं चलेगा। डायना कुछ सोचने लगती है और वो एरिक से कहती है कि जब हम यहाँ से जाएंगे तो कुछ टाइम के लिए एक दूसरे से नहीं मिलेंगे। शाम के टाइम डायना बाहर खड़ी होती है और एरिक उसके पास जाकर उसे किस करने लगता है। डायना अभी भी टेंशन में होती है और उसे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा होता। वो एरिक को मना कर देती है और फिर वो वहाँ से चले जाते हैं। अगले दिन डायना क्लास में होती है और वो एरिक को इग्नोर करने लगती है। रात को डायना स्कूल की एक डांस पार्टी में जाती है और वहाँ एरिक को किसी दूसरी लड़की के साथ डांस करते देख उसे अच्छा नहीं लगता। वो जेलस फील करती है और वॉशरूम चली जाती है। उसके बाद वो एक अल्कोहल शॉप में जाती है और अपने लिए एक बॉटल ले जाती है। घर जाकर वो ड्रिंक करती है और फेसबुक पर एरिक की फ़ोटोज़ देखने लगती है। अगले दिन क्लास में वो एरिक से कहती है कि क्या तुम मुझे क्लास के बाद मिल सकते हो? तो एरिक कहता है कि ठीक है। एरिक उससे मिलने मीटिंग रूम में जाता है और वो कहती है कि मैं तुम्हें मिस करती हूँ। डायना कहती है कि मुझे नहीं पता था कि उस वक्त मैं क्या सोच रही थी, क्या तुम आज रात मुझसे मिलने आओगे? तो एरिक कहता है ठीक है, हम रात को मिलते हैं। रात को एरिक उसके घर जाता है और सोफिया घर पे नहीं होती। वो दोनों अंदर कमरे में जाते हैं और एक दूसरे को किस करने लगते हैं। वो दोनों एक दूसरे के साथ रोमांस कर रहे होते हैं, लेकिन डायना को अभी भी कुछ अच्छा नहीं लग रहा होता। वो अचानक से उठ के बैठ जाती है और अजीब सा बिहेव करने लगती है। वो एरिक को किस करने लगती है, लेकिन अभी भी उसका बिहेवियर कुछ ठीक नहीं होता। एरिक को उसका बिहेवियर अच्छा नहीं लगता और वो जाने लगता है। डायना कहती है कि प्लीज़ मत जाओ, पता नहीं मुझे क्या हो गया है, लेकिन जैसा तुम कहोगे मैं वैसा करूँगी, पर तुम मत जाओ। एरिक डायना की नहीं सुनता और वो चला जाता है। डायना भी गाड़ी लेकर उसके पीछे पीछे चली जाती है। वो एरिक के घर के बाहर से उसे फ़ोन करती है, लेकिन एरिक फ़ोन बंद कर देता है।
डायना उसके घर के फ़ोन पर फ़ोन करती है और एरिक के डैड फ़ोन उठाते हैं और कहते हैं कि बहुत देर हो चुकी है, तुम कल उससे बात करना। डायना से रहा नहीं जाता और वो एरिक की खिड़की पे जाके उसे बाहर बुलाती है। एरिक बाहर आता है तो डायना कहती है कि सब ठीक हो जाएगा, हम दोनों साथ रहेंगे। इतने में एरिक के डैड भी बाहर आ जाते हैं और एरिक कहता है कि यहाँ कोई सीन क्रिएट मत करो, प्लीज़ यहाँ से चली जाओ। और फिर डायना वहाँ से चली जाती है। डायना पूरी रात गाड़ी में इधर उधर घूमती रहती है और जब वो सुबह घर पहुँचती है तो उसके फ़ोन पे दो वॉइस मैसेजेस होते हैं। पहला मैसेज सोफिया का होता है और दूसरा मैसेज माइकल का होता है स्कूल से। माइकल कहता है कि यहाँ स्कूल में एक सिचुएशन हो गई है, एरिक के डैड यहाँ स्कूल में आए हैं और अच्छा होगा तुम जल्द से जल्द यहाँ आ जाओ। डायना घबरा जाती है और उसे डर लगने लगता है। वो समझ जाती है कि स्कूल वालों को सब पता चल गया है और वो रोने लगती है। रोते रोते वो अपने बेड पे गिर जाती है और यहाँ हमारी मूवी ख़त्म हो जाती है। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching.